नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। UP PGT 2022 इतिहास Practice set 170 में परीक्षा में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग और भी इससे पिछले Practice set 169 तक वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है UP PGT इतिहास, और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। तो पिछले एक सौ उनहत्तर Practice set भी आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन है इसमें, इजारादारी व्यवस्था का प्रचलन सर्वप्रथम कहाँ हुआ या किसमें किया गया था? इजारादारी व्यवस्था खालसा भूमि में, जागीर भूमि में, या दोनों में, या उपरोक्त में से किसी में नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा इसमें बी, जागीर भूमि में। इजारादारी व्यवस्था का प्रचलन सर्वप्रथम कहाँ पर हुआ था? तो जागीर भूमि में हुआ था। तो बी इसका राइट आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर दो है, विजयनगर के निम्नलिखित राजाओं में से आंध्र भोज की उपाधि किसने धारण की थी? देवराय प्रथम, कृष्णदेव राय, या विजय राय द्वितीय, या विरुपाक्ष द्वितीय। तो इसमें आपका राइट आंसर होगा बी, कृष्णदेव राय। तो कृष्णदेव राय को जो है आंध्र भोज की उपाधि धारण की थी। क्वेश्चन नंबर तीन है, दिल्ली में खैरुल मनाजिल नामक मदरसे का निर्माण किया। दिल्ली में खैरुल मनाजिल नामक मदरसे का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? हमीदा बानो बेगम ने, या गुलबदन बेगम, या माहम अंगा ने, या शाह बेगम ने? तो इसमें आपका राइट आंसर होगा सी, माहम अंगह ने। माहम अंगह ने। क्वेश्चन नंबर चार है, अकबर के शासनकाल में प्रचलित चौकोर चांदी के सिक्के का क्या नाम था? तो चौकोर चांदी के सिक्के को किस नाम से जाना जाता था अकबर के शासनकाल में? रुपया, मोहर, जलाली या दिनार? इसमें राइट आंसर होगा आपका सी, जलाली। जलाली के नाम से जाना जाता था। चांदी का वर्गाकार या चौकोर जो सिक्का होता था होता था उसको जलाली के नाम से जाना जाता था।
क्वेश्चन नंबर पांच है, आगरा और फतेहपुर सीकरी दोनों लंदन से बड़े हैं, यह वक्तव्य किसने दिया था? बर्नियर ने, मनुची ने, राल्फ फिच ने या हॉकिंस ने? तो आगरा और फतेहपुर सीकरी दोनों जो है लंदन से बड़े थे, यह वक्तव्य दिया गया था राल्फ फिंच के द्वारा, राल्फ फिंच। क्वेश्चन नंबर छह है, जहांगीर के दरबार में पक्षियों का सबसे बड़ा चित्रकार था। तो जहांगीर के दरबार में पक्षियों का सबसे बड़ा चित्रकार कौन था? बसावन या सैयद अली तब्रिजी या ख्वाजा अब्दुल समद या उस्ताद मंसूर। तो इसमें आपका राइट आंसर होगा डी, मंसूर। इसका पूरा नाम था उस्ताद मंसूर। ये जो है पक्षियों पक्षियों के चित्र बनाने के लिए माहिर था। क्वेश्चन नंबर सात है, निम्नलिखित में से किसने तंबाकू का सेवन निषिद्ध कर दिया? किसने जो है तंबाकू के सेवन निषिद्ध कर दिया? अकबर, जहांगीर, शाहजहां या औरंगजेब ने? तो तंबाकू के सेवन को निषिद्ध किया गया था औरंगजेब के द्वारा तंबाकू। लेकिन इसमें जो है जहांगीर भी आंसर देता है, तो इसमें दोनों ऑप्शन दिया दिया गया है, तो इसमें आप लगाइएगा जहांगीर ही इसमें होगा तंबाकू निषेध वाला। डी औरंगजेब नहीं, औरंगजेब बाद में रोक लगाया था मदिरा शराब पीने तंबाकू पर। तो इसमें आपका राइट आंसर बी सही होगा, जहांगीर। जहांगीर राइट आंसर होगा, डी नहीं होगा औरंगजेब। क्वेश्चन नंबर आठ है, शाहजहां के काल में दक्कन की भूमि, शाहजहां के काल में दक्कन की भूमि कर व्यवस्था में महत्वपूर्ण सुधार करने वाला अमीर था। तो शाहजहां के काल में दक्कन की भूमि कर व्यवस्था में महत्वपूर्ण सुधार करने वाला अमीर कौन था, ये पूछा जा रहा है। मुर्शिद कुली खां, आसफ खां, महाबत खां या खान जमा। तो इसमें आपका राइट आंसर ए सही होगा, मुर्शिद कुली खां। तो मुर्शिद कुली खां जो है दक्षिण भारत में भूमि कर व्यवस्था से महत्वपूर्ण सुधार किया था। क्वेश्चन नंबर नौ है, बनारस एवं इलाहाबाद में तीर्थ कर की समाप्ति हेतु याचना करने के लिए मुगल बादशाह के पास जाने वाले बनारस के पंडितों के शिष्टमंडल का निम्नलिखित में से किसने नेतृत्व किया था? हरनाथ ने, जगन्नाथ ने या कवि हरिराम ने या कविंद्राचार्य ने?
तो बनारस और इलाहाबाद में जो तीर्थ कर की समाप्ति हुई थी, मुगल बादशाह के पास जाकर किसने जो है प्रार्थना किया था या शिष्टमंडल से मुलाकात किए थे? तो इसमें आपका राइट आंसर डी सही होगा, कविंद्राचार्य। कविंद्राचार्य। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित में से कौन पश्चिम भारत में आने वाला प्रथम अंग्रेज था? पश्चिम भारत में आने वाला पहला प्रथम अंग्रेज था। पश्चिम भारत में पूछा यहाँ पर, ध्यान दीजिएगा, पश्चिम भारत में आने वाला पहला अंग्रेज था। Captain Hawkins, John Mendenhall, Ralph Fitch, Thomas Stephens. इसमें राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, राल्फ फिंच। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित में से कौन औरंगजेब के शासनकाल का आधिकारिक इतिहासकार था? औरंगजेब के शासनकाल का आधिकारिक इतिहासकार था। ईश्वरदास नागर, भीमसेन कायस्थ, खफी खां या मोहम्मद काजिम। तो इसमें आपका राइट आंसर होगा डी, मोहम्मद काजिम। तो औरंगजेब के शासनकाल का आधिकारिक इतिहासकार था जिसका नाम था मोहम्मद काजिम। मोहम्मद काजिम, इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, मुगल बादशाहों ने न्याय प्रदान करने के लिए एक अलग दिन निर्धारित कर रखा था। इस संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो न्याय प्रदान करने के लिए अलग अलग दिन निर्धारित था, अलग अलग बादशाह अलग अलग दिन निर्धारित करते थे, तो वही यहाँ पर पूछा है और इसमें पूछा गया कौन सही सुमेलित नहीं है। अकबर बृहस्पतिवार, जहांगीर मंगलवार, शाहजहां बुधवार, औरंगजेब शुक्रवार। तो इसमें कौन सा सुमेलित नहीं है? तो डी वाला ऑप्शन आपका जो है सही होगा क्योंकि ये सुमेलित नहीं है। औरंगजेब किस दिन सुनवाई करता था? तो ये करता था बुधवार के दिन। बुधवार, बुधवार के दिन न्याय की प्रक्रिया होती थी, हफ्ते में एक दिन, बुधवार के दिन। यहाँ पर शुक्र होते, ये सुमेलित नहीं, डी इसका राइट है। इसके अलावा याद रखिएगा, अकबर बृहस्पतिवार के दिन सुनवाई करता था, जहांगीर मंगलवार के दिन और शाहजहां बुधवार के दिन। तो शाहजहां और औरंगजेब दोनों का बुधवार था। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है पूछ रहा है। Akbar Jerome Bernier, Jahangir sir Thomas Roe, Shahjahan Peter Mundy, Aurangzeb Edward Terry. तो इसमें आपका राइट आंसर डी सही होगा, ये सही सुमेलित नहीं है, औरंगजेब एडवर्ड टेरी इसके समय में आया था, ये गलत है।
तो Edward Terry sir Thomas Roe का पादरी था और ये जहांगीर के शासनकाल में आया था। तो यहाँ ये तो सही है, Akbar Jerome Barrier, Jahangir sir Thomas Roe ये भी सही है, शाहजहां पीटर मुंडी ये भी सही है, यही डी वाला ऑप्शन आपका सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, वह राजा उदारता से अपने गुप्तचरों को भुगतान करता, जिस कारण उसके द्वारा प्रदत्त सही सूचना से उसकी विजय में बड़ी मदद मिली। शिवाजी के बारे में विवरण किसने दिया था? तो शिवाजी के बारे में विवरण दिया था, किसने दिया था? अफजल खान ने, जय सिंह ने, अबे केरे ने या मानस्यूर जर्मन ने? तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा सी, अबे केरे ने। किसके द्वारा दिया गया था? अबे केरे द्वारा यह कथन है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्नलिखित को उनकी स्थापना के कालाक्रम में रखिए और कौन इसी में क्रम आपका सही होगा? Ghadar party, communist party of India, Congress socialist party, Hindustan socialist republic association. तो इसमें देखिए डेट कंफर्म रहेगा तो आपको याद रहेगा, इसमें ए वाला ऑप्शन आपका सही है। गदर पार्टी जानते ही उन्नीस सौ तेरह में, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया उन्नीस सौ पच्चीस में और कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी उन्नीस सौ चौंतीस में और चौथा जो है हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन उन्नीस सौ अट्ठाईस में स्थापना हुई थी। इस प्रकार ये सुमेलित है, एक दो चार तीन। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नलिखित में से भारत सरकार के किस एक्ट में मुसलमानों के लिए पृथक मतदान व्यवस्था को स्वीकृति दी गई? उन्नीस सौ नौ, उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ पैंतीस या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए, उन्नीस सौ नौ भारतीय परिषद एक्ट के तहत। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, अखिल भारतीय मजदूर संघ कांग्रेस के बंबई के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष थे। दिया है B Shivrao, Lala Lajpat Rai, N M Joshi या एस एम डांगे। इसमें आपका राइट आंसर होगा B Lala Lajpat Rai. Question number अठारह है, हरिपुरा जहां भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उन्नीस सौ छत्तीस में अधिवेशन हुआ था, कहाँ स्थित है? गुजरात में, महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश या उड़ीसा में? इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, गुजरात में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, बाबा रामचंद्र ने कहाँ पर किसानों को संगठित किया? बाबा रामचंद्र ने कहाँ पर किसानों को संगठित किए? आंध्र प्रदेश, बंगाल, बिहार या अवध में? इसका राइट आंसर होगा डी, अवध में।
क्वेश्चन नंबर बीस है, नमक सत्याग्रह के समय गांधी जी के गिरफ्तार कर लिए जाने पर आंदोलन के नेता का स्थान किसने ग्रहण किया? तो आंदोलन के नेता का स्थान ग्रहण किया गया था अब्बास तैयब जी के द्वारा। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।